नेसल पॉलिप नाक की जो लाइनिंग होती है, मेंब्रेन होती है उसमें गरेप-like polypes growth की वो समस्या है जिसके कारण आपको सर्जरी तक जाना पड़ता है उसकी सर्जरी कराने जाना पड़ता और वहार रीकरेंट होती है तमाम लोगों को sinusitis पाई जाती और अगर आपको 12 हफ्ते से ज़्यादा sinusitis है तो polyp आपके नाक में निकलने की संभावना है आज हम साथियों इसी संभावना के निवारण पर बात करेंगे बताएंगे आपको कुछ कारगर होमिपेथिक दवाएं नमस्कार साथियों डॉक्टर रुमंग खना उम्योपेथि क्लिनिक केस प्रोग्राम में आपका स्वागत है साथियों आज हम बात करेंगे नेसल पॉलिप के विशे में नेसल पॉलिप आपका जो नेसल मेंब्रेन होती है उसके अंदर गुच्छे ऐसी ग्रेप्स की ऐसी ग्रोथ होने लगती है और बच्चे लोगों की नाक आम तोर पे इससे बन रहती है उनको जुकाम बना रहता है और छीके आती रहती है और इस तरह की तमाम समस्याएं होती है आज हम आपको बताएंगे साथियों कुछ कारगर हुमियोपेटिक दवाएं जो आपके इस नेसल पॉलिप को खतम करके आपको सर्जिकल प्रोसेस से बचाने के लिए मददगार साबित हो सकती है सबसे पहले साथियों जान लेते हैं नेसल पॉलिप होता क्या है नेसल पॉलिप साथियों आपकी जो नोस की लाइनिंग होती है इसके अंदर की growth होती है यहां non-cancerous होती है और grape-like होती है लगातार जब आपको sinus बना रहता है 12 हफते से ज़ादा यानि chronic sinusitis हो जाती है तो उस इस्थिती में आपकी nasal polyp develop होने लगते हैं और आपकी नागबंद होने लगती है symptoms आती हो, nasal polyp के symptom आपकी नागबंद होना, पानी ऐसी नागबंद होना, सर में आगे की तरफ दर्द होना जिस करवट आप लेटे हैं उधर नागबंद होना, नाग से बद्बू आना, इस तरह के symptoms होते हैं जो nasal polyp के मरीज में पाए जाते है एक्सरे से यह अराम से दिख जाता है, आप इसके लिए एक्सरे भी करा सकते हैं और आप यहों भी टॉट से दिखेंगे तो आपको ग्रेफ के गुच्छे ऐसे लटके हुए नाग में दिखेंगे nasal polyp के कारणों की बात कर लेते हैं साथियों, nasal polyp के कारण आज तक अन्नोन है माना यह जाता है कुछ मारकर क्रोमोजोम्स होते हैं और आटो-इम्यून व्यक्ति का जो response होता है यहां दोनों चीजे मिलके एक nasal polyp कॉस करती है लेकिन फिलाल nasal polyp हैं किसी के, तो उसका समदान होमियोपैथी में संभावित है आज हम बताएंगे कुछ कारगर आपको दवाएं इसी विसे में लेकिन दवाएं बताने से पहले साथियों बता दें दवाएं आपकी जानकारी के लिए हैं कोई भी दवा बिना कुसल जी किसक से पूछे, मत लीजेगा तो चलते हैं साथियों सफर पे जिस पे आपको बताते हैं nasal polyp को ठीक करने की कुछ कारगर होमियोपैथिक दवाएं साथियों नंबर एक दवा जो होमियोपैथी में nasal polyp को ठीक करने की आती है यह हमका इन दो दवाएं आती हैं वहाँ है लेमना माइनर का मदटींचर और काली बाइक रोम अगर आपके नाक में बद्बू ऐसा बद्बू मैसूस हो रही है और nasal polyp की स्थिती है तो आप लिमना माइनर दस बून दिन में चार बार मदटींचर आधे कप पानी में ले सकते हैं यहाँ आपके जो नाक से बद्बू आ रही ओफिंसिव ओडर है उसको भी ठीक करने में मदद करेगा और आपके polyps को भी धीरे धीरे खत्म करने में help करेगा एक स्थिती सात्यों आती है कि मरीज को बहुत चीके आती रहती हो किसी भी ऐलर्जेंसे जैसे सुबा उठे तो चीक आ रही शाम उई तो चीक आ रही मलब सुबा और शाम के टाइम तकलीफे बढ़ रही है और उसको नेसल पालप है अगर या स्थिती हो सात्यों तो इस स्थिती को ठीक करने के हुमियों पैती में बहुत कारगर दवा है हीपर सलफर आप हीपर सलफर 30 पावर में 2-2-1 दिन में 3 बार हर उस मरीज को दे सकते हैं जिसको की हाइपर सिंसेटिविटी हो सुभा और श्याम तकलीफे बढ़ती हो पीले रंग का नाग से बलगम आता हो और उसको उसका देचर भी हाइपर सिंसेटिव हो उस इस्सिति में बहुत अच्छी दवा है या इसको दे के आप मरीज को स्वास्तला प्राप्त कर सकते हैं नेसल पॉलिप में साथियों एक बहुत कॉमन कंडिशन आती है कि नाग बंद हो जाती है मरीज जिस करवट लेटा उस तरफ नाग बंद होई तो अगर यहाँ सिंटाम है साथियों तो इस सिति को ठीक करने की हुमियोपेश्टी में बहुत कारगर दवा है ट्यूक्रियम मेरम विरम यानि TMV आप TMV 30 पावर में 2-2 बून दिन में 3 बाल ले सकते हैं जब किसी मरीज को नेसल पॉलिफ हो वहाँ मरीज ले सकता है जब उसको नेसल पॉलिफ हो और जिस करवट वो लेटते हो उधर साइड उनकी नाग बंद हो रात में तो ऐसी सिति की बहुत अच्छी दवा ट्यूक्रियम मेरम विरम है एक सिति सातियों आते हैं कि मरीज को साइनुसाइटिस हो लगातार साइनुसाइटिस बना रहता हो जब 12 हफते से ज़ादा साइनुसाइटिस होता है तो उसको यहाँ दिकत होने लगती है तो अगर वह है सितियों सातियों तो उस सिति को यानि sinusitis plus nasal polyp ठीक करने की होमियोपेथी में दो या तीन बहुत कारगर दबाएं पहली दबाएं सालीसिया, सालीसिया 200 पावर की दो दो बून दिन में, दो दो बून weekly मरीज को तीन बार हर अपते दे देनी चाहिए और साथ में काली बाइक्रोम 30 और अमोनियम कार्ब 30 दो दो बून दिन में तीन बार दे देनी चाहिए इन तीनों दबाएं से मरीज का nasal polyp भी खतम होगा और उसका sinusitis भी ठीक होगा यह ती साथियों किसी मरीज के right side, right side nasal polyp है तो उसको ठीक करने के हुमियोपेती में दो बहुत कारगर दवा है पहली दवा है sanguneria और तूसी दवा है calinitricum sanguneria 30 पावर में दो दो बून दिन में तीन बार आप उससे सिती में दे सकते हैं जब मरीज को right sided polyp हो और उसके पानी ऐसी discharge nose से आ रहा हो उससी सिती में sanguneria बहुत कारगर दवा है, मरीज को दी जा सकती है और calinitricum उससी सिती में बहुत कारगर दवा है जब right side मरीज के nasal polyp हो और साथ में उसके बहुत ज़्यादा right side pain हो रहा हो तो उस सिती में calinitricum बहुत अच्छी दवा है आपको nasal polyp को ठीक करने के लिए आप 30 पावर में दो-दो बून यहाँ दवा देकर स्वासलाब प्राप्त कर सकते है एक सिती सातियों आती है किसी को नजला हुआ हो, cold हुआ हो, polyp हुए हो उसके नाक से हरा discharge आ रहा हो तो अगर यहाँ एस सिती हो की green discharge nose से आ रहा हो तो उसको ठीक करने के हुए हो पैती में बहुत कारगर दवा है थूजा occidentalis थूजा 30 पावर में दो-दो बून दिन में तीन बार हर वहाँ मरीज ले सकता है जिसको की green discharge nose से आ रहा हो नेसल पॉलिप के कारण यहाँ दवा उसको लाब देगी और ठीक करेगी यदि साथियों किसी के left side नेसल पॉलिप हैं तो उस मरीज को एक बहुत अच्छी दवा होवियों पैथी में आती है कलकेरिया कार्बोनिकम कलकेरिया कार्बोनिकम 30 पावर में 2-2-1 दिन में 3 बार हर किसी मरीज ऐसा जिसको left side नेसल पॉलिप हो दी जा सकती है जो की constitution जिसका fair and flabby हो left side उसके नेसल पॉलिप सो सर से उसके पसीना बहुत आता हो और उसे सरदी बहुत लगत लगती हो यदि या सिम्टम हो तो कलकेरिया कार्ब ऐसे मरीज की drug of the choice हो सकती है एक स्थिती सातियों आती है कि मरीज को नेसल पॉलिप हो और अकसर उसके नाक से खून आ जाता है नोस से ब्लीडिंग हो जाती है तो अगर यह स्थितीय सातियों कि किसी की नोस से अकसर ब्लीडिंग हो जाती हो नेसल पॉलिप हो तो उसको ठीक करने के हुमियोपैथी में दो बहुत कारगर दबा है पहली दबाए फॉस्फोरस तूसी दबाए अमोनियम कार्ब फॉस्फोरस वानियम की तीन खुराग पच-पच मिनट के फासले पर वीकली आप ऐसे मरीज को दे सकते हैं जिसके नोस से ब्लीडिंग होने लगती हो और साथ में आप अमोनियम कार्ब थर्टी पावर में दो-दो बून दिन में तीन बार दे सकते हैं मेरे क्लीनिक पर इन दबाओं से मैं समझता हूँ एक या दो दिन से जादा मरीज को ब्लट रुकने में नहीं लगते तो आप इन दबाओं का इस्तमाल करके निसल पॉलिप को ठीक कर सकते हैं फिर साथियों एक स्थिति आती कि मरीज को छीके बहुत आ रही हो और नजला आ रहा हो उससे नाक लाल हो गई हो जलन वाला नजला हो तो अगर यहां स्थितियों साथियों तो इससे स्थिति को ठीक करने की होमियोपैती में बहुत कारगर दबा आती है एलियम सीपा एलियम सीपा 30 पावर में दो दो बून दिन में तीन बार आप हर उस मरीज को दे सकते हैं इसको कि खुब पानी ऐसा नजला बैता हो और जो नजला बैता हो वहाँ जलन करता हो नोज में बनिंग करता हो तो ऐसी स्थिति के लिए बहुत अच्छी दवा है इलियम सीपा और अगर उसकी आखों से नजला बैरा और जलन हो रही है आईज में तो उसी स्थिति की बहुत अच्छी दवा है यूफ्रेशिया और फिसनैलिस तो यहाँ दवा लेकर आप इन सिंटन्स पे नेसल पालिप को ठीक करने का प्रियास कर सकते हैं एक स्थिति साथियों आती है कि किसी बैक्ति को नेसल पालिप निकले हो और उसके बहुत जादा नोज बैती हो उससे बलगाम आता हो उसको तार ऐसा पीले रगा बलगाम और उसको आप तार ऐसा खीच सकते हो तो अगर उसको strings में आप draw कर सकते हैं ऐसा mucus आ रहा है तो इस सिस्थिती को ठीक करने की बहुत अच्छी दवा है काली बाइक्रोम काली बाइक्रोम साथियों sinusitis की भी head remedy है तो अगर आपको sinusitis with nasal polyp है तो काली बाइक्रोम आपके लिए number 1 दवा है आप इस दवा को लेकर स्वासला प्राप्त कर सकते हैं यह साथियों को दवाएं थी nasal polyp को ठीक करने की यह surgery का case है लेकिन हुम्यूपैथी में कारगर दवाएं आती है आप यह दवाएं या आपका कुछ सिल्चक चिकिस्था कोई भी और दवा लिखता है आप उसको prescribe करा के इ आपकी बात का संदोश चनक जबाब दे सके साथियों एक कॉमन समस्या नेसल पॉलिप वीडियो आपको अच्छा लगाओ तो वीडियो को लाइक करिएगा शेयर करिएगा अपने चैनल को subscribe करिएगा और बेल आइकन क्लिक करके सबसे पहले सबसे निया वीडियो यहीं प्र आपकी बात करिएगा खिर उगाओता है कर दो कर दो कर दो